नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali. आपका स्वागत अभिनंदन मेरे इस चैनल खेल ग्रहों का में। हम बात कर रहे हैं September- 2019 के राशिफल की और अब बारी है KANYA राशि वालों की। जैसा कि आपको मालूम है, राशिफल का अर्थ है अगले 30 दिनों के बारे में जानकारी देना कि कौन से ग्रह नक्षत्र आपके अनुकूल हैं और कौन से ग्रह नक्षत्र आपके प्रतिकूल हैं। हर व्यक्ति अपने भविष्य में झांकना चाहता है, क्योंकि भविष्य को जान करके वो योजनाएं बना सकता है। उससे जो नेगेटिव होने वाला है, जो कुछ भी प्रतिकूल होने वाला है, जो खराब होने वाला है, उससे आगाह हो सकता है और उससे सावधान रहने के लिए, उससे बचने के लिए प्रयास कर सकता है। हमारे समाज में भी दो प्रकार के लोग हैं, एक जो राशिफल मानते हैं और दूसरे जो राशिफल नहीं मानते हैं। जो राशिफल मानते हैं उन व्यक्तियों के लिए हम यह प्रयास कर रहे हैं ताकि उनको ज्योतिष के ऊपर विश्वास है और विश्वास वो वास्तविक रूप में उनके लिए लाभदायक बने। और आपको यदि विश्वास है तो ही ये राशिफल को जानना और राशिफल पे अमल करना आपके लिए शुभ रहेगा। और यदि विश्वास नहीं है तो सिर्फ और सिर्फ टाइम पास के लिए राशिफल को यूज़ करने का प्रयास मत कीजिएगा, क्योंकि इससे आपको कुछ भी फ़ायदा होना मुश्किल है। क्योंकि यह साइंस, यह विज्ञान, यह सब कुछ हमको आध्यात्मिकता की ओर आगे प्रसारित करता है, आगे धकेलता है, ताकि जिसको धर्म बोलते हैं, जिसको स्पिरिचुअल साइंस बोलते हैं, जो ग्रह नक्षत्रों पर आधारित है, जो एलिमेंट साइंस पर आधारित है, वो आपके दिल और दिमाग दो चीज़ को संबल प्रदान करती है, कॉन्फिडेंस प्रदान करती है। जो भी व्यक्ति पूजा पाठ करते हैं, आप उनसे जान सकते हैं कि उनको क्या अनुभूति होती है, कि उन inner strength, six sense, intuition power उनकी बहुत बलवान रहती है। कुछ भी नेगेटिव होने से पहले उनको आभास हो जाता है। और जो ये ग्रह शक्तियां हैं वो सब की वो सब भी आपको स्पिरिचुअली हैंडल करती है, आपको मार्गदर्शित करती है और ज्योतिष भी उसका एक अंग है। तुम बात कर रहे हैं KANYA राशि की, तो KANYA राशि के बारे में सबसे पहला सेक्टर हम लेते हैं गेन एंड वेल्थ। तो आप देखिए कि गेन पर बृहस्पति की सीधी दृष्टि है और बृहस्पति जहाँ पर उच्च राशि का होता है कर्क राशि में, वो आपकी राशि से इलेवेंथ है। तो ऐसी स्थिति में ये बोल सकते हैं कि बृहस्पति की दृष्टि की वजह से, क्योंकि बृहस्पति की दृष्टि में अमृत है, बृहस्पति की दृष्टि में शुभता है, इसलिए आपको आमदनी में इंप्रूवमेंट हासिल होगी। आप बहुत बुद्धिमान और काबिल बनेंगे और आपका आत्मविश्वास और ज़्यादा बढ़ जाएगा और ज़्यादा कॉन्फिडेंट होकर के आप एफर्ट करेंगे। और जो व्यक्ति पूर्ण विश्वास के साथ में जब प्रयत्न करता है तो वे वह व्यक्ति ज़रूर सफल होता है, क्योंकि एक कहावत है, जो रोते रोते जाते हैं वो वो मरे हुए का संदेश लेकर ही लौटते हैं, और जो खुशी खुशी जाते हैं, कॉन्फिडेंस जाते हैं, वो हमेशा शुभ समाचार लाते हैं। तो जो कॉन्फिडेंस आप में आएगा, जो स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ आप में आएगी, उससे आप सफल हो जाएंगे, क्योंकि आपका कॉन्फिडेंस सबसे बड़ी पूंजी है, सबसे बड़ी कैपिटल कहा जाता है कि जो व्यक्ति में आत्मविश्वास है वो पर्वत को भी हिला सकता है, और आप हिला सकते हैं, आप में वो क्षमता है।
क्योंकि जिसकी जिसकी राशि बुध है, जिसकी राशि KANYA है, उसका स्वामी बुध है और बुध का अर्थ बुद्धिमान है, बुध का अर्थ तार्किक क्षमता वाला है, बुध का मतलब ही कम्युनिकेशन पावर है, बुध का मतलब जिज्ञासु वृत्ति है। और आपकी राशि में आने वाले 10 सितंबर से बुध उच्च राशि के हो जाएंगे। ऐसी स्थिति में आप और ज्ञानी और पराक्रमी और बुद्धिमान बनने की ओर प्रयत्नशील हो जाएंगे। जो कुछ भी ज्योतिष के संकेत हैं मैं वो ही आपको बतला रहा हूँ। इसमें न तो न तो बुरा मानने की आवश्यकता है और न न किसी व्यक्ति को संत बनने की आवश्यकता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। जो कुछ भी संकेत है, जो कुछ भी प्रतीक है, वही मैं आपको बतलाने की कोशिश कर रहा हूं और उसको जान करके आप अपना अगला समय निर्धारित कर सकते हैं, प्लानिंग कर सकते हैं। तो इनकम के मामले में मैं ज़रूर कहूँगा आपको कि ये समय है वो आपके लिए बेटर है। इनकम के मामले में आप जो भी प्रयास करेंगे, एफर्ट करेंगे, वो आपके सक्सेस हो जाएंगे। आपके पराक्रम के साथ ही साथ आपकी बुद्धिमत्ता में वृद्धि होगी, आपकी प्रैक्टिकलिज्म में वृद्धि होगी और आप ज़्यादा कॉन्फिडेंट होकर के गेन करेंगे, एप्रिसिएशन पाएंगे, अर्थात यश का गुणगान पाएंगे। सक्सेस होना भी एक प्रकार से प्रशंसा है। और कोई व्यक्ति मान लो फाइनेंशियली गेन नहीं लेता है तो एप्रिसिएशन तो पाएगा, कम से कम थैंक यू तो पाएगा, कहीं न कहीं से नाम तो पाएगा, वो भी एक प्रकार से आपका गेन ही है। अब बात करते हैं वेल्थ की। तो वेल्थ में देख लीजिए कि आपके सेकंड हाउस में तुला राशि है, तो तुला राशि का अधिपति शुक्र है। शुक्र राशि से ट्वेल्थ हाउस में अभी और 9 सितंबर को बदल जाएगा। वहां तक आपको सुख सं, सुख साधन ज़्यादा मिलेंगे, भोग प्रवृत्ति ज़्यादा होगी, सुख सुविधाओं को ज़्यादा भोगेंगे, एक्सपेंसेस ज़्यादा करेंगे, शॉपिंग ज़्यादा करेंगे, अपने ऊपर पैसा ज़्यादा करेंगे और साथ ही साथ दिखावा करने की और प्रवृत्ति आपकी बढ़ेगी, उसमें भी आप शो ऑफ करने में भी पैसा खर्च करेंगे। जो पैसा खर्च करना आवश्यक नहीं है उसमें भी पैसा खर्च होता है अपने खुशी दिखाने के लिए। बहुत से व्यक्ति मैंने देखे हैं कि जब भी ज़्यादा खुश होते हैं तो शॉपिंग करते हैं, और या जो डिप्रेशन में होते हैं, जो डिप्रेसिव थॉट में होते हैं, जो नेगेटिव थॉट में चले जाते हैं, वो लोग भी शॉपिंग करके अपने आप को अपने आप को अप्रूव करते हैं, इम्प्रूव करते हैं या खुश होने का दिखावा करते हैं। तो ये एक्सपेंसेस करने का एक रीज़न है, कारण है, और व्यर्थ के एक्सपेंसेस से हमेशा बचना चाहिए। और मैं हमेशा लोगों को बोलता हूँ कि एक सेंटेंस हमेशा अपने मन से पूछिए कि क्या इसके बिना मेरा काम चल सकता है। ठीक, यदि आपका मन बोलता है हाँ इसके बिना काम चल सकता है, तो उसको छोड़ देना चाहिए, उसको क्यों खर्च करें। आपका पैसा मेहनत से कमाया हुआ पैसा है, आपके परिवार के लिए, आपके बुजुर्गों के लिए, आपके माता पिता के लिए वो पैसा बहुत काम का हो सकता है। हो सकता है उस उस पैसे से आप कोई बहुत अच्छी प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, अपने बच्चों की खुशियाँ ले सकते हैं। तो उस ओर आप ज़रूर सोचें। तो वेल्थ में भी आपके लिए समय ध्यान देने का है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि नुकसान होगा, लेकिन ये मिश्रित फल देगा।
अर्थात हो सकता है कुछ सुख संपदा आपको मिले, आप इन्वेस्टमेंट करें उसमें गेन हो, लेकिन अंततः वो पैसा आपके पास में टिक नहीं पाएगा, क्योंकि 9 सितंबर से शुक्र नेगेटिव हो जाएगा, नीच राशि का हो जाएगा। लेकिन अगले ही दिन 10 सितंबर को ही वहाँ पर बुध उच्च राशि का हो जाएगा, तो ऐसी स्थिति में नीच भंग राजयोग हो जाएगा। शुक्र जहाँ पर नीच राशि का होगा, बुध वहाँ पर उच्च राशि का होगा, इसी सिचुएशन को नीच भंग राजयोग कहा जाता है। और वो लग्न में होगा, इसलिए और ज़्यादा बेटर है, क्योंकि लग्न में हर ग्रह को एक स्ट्रेंथ हासिल हो जाती है, प्रमुखता हासिल हो जाती है, प्रबलता हासिल हो जाती है। आइए अब बात करते हैं आपके पारिवारिक सुख की। तो राशि से फोर्थ हाउस आपके परिवार का सुख का है, उसका स्वामी बृहस्पति है और बृहस्पति उस स्थान से ट्वेल्थ हाउस में अपने से नाश भाव में है। राशि से तीसरा बृहस्पति को शुभ नहीं माना जा सकता, चाहे वो अपनी मित्र राशि में है, उसके बावजूद भी अपने भाव से वो नाश भाव में है, अपने भाव से वो ट्वेल्थ हाउस में है। और राशि से फोर्थ हाउस में शनि का ढैया चल रहा है और साथ में केतु विराजमान है। ऐसी स्थिति में जब राशि से फोर्थ हाउस का शनि है तो वो कहाँ देखेगा? उस शनि की दृष्टि कुंडली में सिक्स्थ हाउस पर पड़ेगी, जहां पर कि रोग और कर्ज की स्थिति है। उस शनि की दृष्टि आपके कुंडली में कैरियर हाउस पर पड़ेगी, राशि कुंडली में कैरियर हाउस टेंथ हाउस पर, और उसी शनि की दृष्टि लग्न पर पड़ेगी। तो जहां शनि की दृष्टि पड़ेगी वहां पर वो व्यवधान देगा, नेगेटिविटी देगा, कोई न कोई हैरेसमेंट करने का प्रयास करेगा। तो शनि की दसवीं दृष्टि अगर कर्म भाव पर है तो कर्म की अगर हानि हो जाए और कर्म पे टेंशन हो जाए तो व्यक्तियों की नौकरी ऐसे ही तो छूटती है। जो चलता हुआ व्यापार होता है वो अचानक से कोई ना कोई प्रॉब्लम में आ जाता है। अब थोड़े ही दिन की बात है कि कोई सज्जन दिल्ली में मिलना है, उनके साथ में एक समस्या हो गई कि पिछले दस साल से जो उनके पार्टनर थे, एक दिन वो घर, एक दिन वो उनके ऑफिस में अर्थात उनकी दुकान पर, शॉप पर लड़ाई झगड़ा करने आए। ठीक, वो इस लड़ाई झगड़े से, इतने बड़े आदमी से लड़ाई झगड़ा करने से डिप्रेसिव थॉट में चले गए, नेगेटिव हो गए, अर्थात डर गए एक प्रकार से। और उस आठ दस दिन की अवधि में जो उनके गोडाउन्स थे उसमें से उन्होंने सारा माल ठीक निकाल दिया, क्योंकि वो भी पार्टनर थे तो स्टाफ कोई कुछ बोल नहीं सकता था। और उसके बाद में वो सारे स्टाफ को अपने कब्जे में कर लिया, अपने अनुकूल कर लिया, और उसके बाद में उस साम, सारे सामान को जो कि उन्होंने खुद ने निकलवाया था उसको चोरी की संज्ञा दे दी, ये सब सामान चोरी हो गया। और अब जो उनके गोडाउन है ना तो वो काम कर रहे हैं और जो उनकी दुकान है वो काम नहीं कर रही है, क्योंकि जो पार्टनर है उन्होंने उससे हटने का फैसला ले लिया है और बोलते हैं जब तक फैसला नहीं होगा जब तक कोई काम नहीं होगा। एक व्यक्ति बहुत ही धनवान है, उसके बाद में बहुत पैसा है, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कोई बिजनेस चले या ना चले, उसके दस बिजनेस और हैं, लेकिन जिसका एक ही बिजनेस है उसके लिए बहुत बड़ी संकट की घड़ी है, उसके लिए सर्वाइवल ऑफ क्वेश्चन है। ऐसे ही समय में ऐसे कार्यकलाप होते हैं, अतः जब समय नेगेटिव आता है, समय जब प्रतिकूल आता है, तो जो हो जाए वो कम है। इसलिए हमेशा भगवान से यही दुआ कीजिए कि कुछ भी खराब समय आए मेरी बुद्धि मेरा साथ दे, अर्थात मैं गलत मार्ग पर ना जाऊं।
तो आप यदि नौकरी कर रहे हैं तो ऐसी समस्या आ सकती है। मैं ये नहीं कहना चाहता हूँ कि आपकी नौकरी छूटेगी या आपके बिजनेस में ये सब होगा, लेकिन ऐसा होता है। जब समय नेगेटिव आते हैं, शनि की दृष्टि जहाँ पड़ती है वहीं पर संकट खड़े होते हैं। तो शनि आपकी कुंडली में राशि पर भी तो देखता है, लग्न पर भी, भी तो देखता है। तो लग्न से क्या होगा, आप में खुद में नेगेटिविटी आ जाएगी। आप खुद या तो कोई उनको लड़ाई झगड़ा करेंगे या आवेशी क्रोधी हो जाएंगे, जिद्दी और जुनूनी हो जाएंगे। तो जो कुछ भी पारिवारिक सुख है उस सुख की कल्पना इस समय नहीं कर सकते, क्योंकि ना तो राशि का अधिपति फोर्थ हाउस का अधिपति बृहस्पति आपको सपोर्ट कर रहा है और ना उस पर जो दृष्टि है वो आपको सपोर्ट कर रही है। तो ऐसी स्थिति में एक प्रकार से खालीपन, एक प्रकार से बुझा बुझा सा माहौल घर में रहेगा और एक दूसरे को शक की दृष्टि से देखने वाली स्थिति आ जाएगी। और ऐसे ही समय में आपको अपने माता-पिता के स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देना होगा और साथ ही साथ अपनी पत्नी के स्वास्थ्य पर भी बहुत ज़्यादा केयरफुल आपको कंट्रोल करना पड़ेगा, उसको डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा, क्योंकि मंगल की सीधी दृष्टि कुंडली में सेवन्थ हाउस पर है। तो यहाँ पर आपने जो कुछ भी अभी इन्वेस्टमेंट है उसको टालना पड़ेगा। यदि आप कोई भूमि, भवन, वाहन पर इन्वेस्टमेंट करना चाहते थे, कोई इम्प्रूवमेंट करना चाहते थे, कोई और काम कराना चाहते थे, एक्सपांशन चाहते थे, इन सब सिचुएशन को जो आपकी परिस्थिति है, जो इस समय घटना, घटना चक्र है, जो घटना चक्र, ग्रहों का घटना चक्र जो भी है, स्थिति जो भी है, उसको देखते हुए आपने अपने आप को बहुत नियंत्रित रखना है, बहुत कंट्रोल में रखना है। अब बात करते हैं शिक्षा की, एजुकेशन की। तो शिक्षा का अधिपति, आप त्रिकोण का अधिपति केंद्र में है, ये जरूर शिक्षा के लिए, विद्यार्थियों के लिए अच्छी पोजीशन बोल सकते हैं, क्योंकि केंद्र में जो बृहस्पति है सिक्स्थ हाउस पर उसकी दृष्टि है, अतः शनि की तीसरी दृष्टि उसके मूल त्रिकोण राशि पर है, इसलिए मैं इस स्थिति को बेटर बोल सकता हूं कि जो भी आप कंपटीशन देंगे, जो भी आप एग्जाम देंगे, जो भी आप इंटरव्यू देंगे, वो आपके लिए बेटर रहेगा, वो आपके लिए इम्प्रूवमेंट का साधन, इम्प्रूवमेंट का माध्यम बन सकता है। जो साइंस के विद्यार्थी हैं उनके लिए ये समय बहुत ज़्यादा बेटर है, चाहे वो एमबीबीएस से रिलेटेड हो, चाहे वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हो, चाहे वो कोई ऐसे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो रिसर्च स्कॉलर हैं या रिसर्च में इंटरेस्टेड रखते हैं, वो लोग इस समय ज़्यादा बेटर, ज़्यादा अच्छा, ज़्यादा सुकून भरा, ज़्यादा स्मूथ टाइम पीरियड देखेंगे। जिसमें भी वो एफर्ट करेंगे वो ज़्यादा उनको इजीली गेन हो जाएगा, इजीली उनको ग्रैप हो जाएगा, अर्थात वो ज़्यादा जल्दी समझ पाएंगे। ये कहने का मेरा उद्देश्य है। अब बात करते हैं जो फिफ्थ हाउस है वो संतान का भी है। तो यदि आप संतान के लिए प्लान कर रहे हैं, यदि आप कंसीवमेंट के लिए ट्राई कर रहे हैं, तो मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि थोड़े समय तक आपने इस प्लानिंग को आगे सरकाना चाहिए।
क्योंकि आने वाला समय जब शनि राशि चेंज करेंगे अर्थात 24 जैन 2020 को, तो और ज़्यादा बेटर पोजीशन और ज़्यादा अच्छी पोजीशन हो जाएगी संतान के माध्यम से भी। और संतान का कारक बृहस्पति होता है, वो भी फिफ्थ नवंबर 2019 को अपनी मूल त्रिकोण राशि में आ जाएगा। वहाँ से भी आपके लिए सुख की घड़ियाँ अर्थात और ज़्यादा अच्छा माहौल बन पाएगा। तो जब संतान की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर टाइम पीरियड भी बहुत इंपॉर्टेंट रखता है और साथ ही साथ जो एटमॉस्फेयर होता है वो भी बहुत सही होना चाहिए, क्योंकि जो कुछ भी कंसीवमेंट के समय स्थितियाँ होंगी वो ज़रूर उस बच्चे के दिमाग तक भी असर रहेगी। इसलिए बोलते हैं कि जो गर्भवती स्त्री होती है उसको हमेशा अच्छे एनवायरनमेंट में रहना चाहिए, उसको कोई भी टेंशन नहीं करना चाहिए। इसीलिए मैं आपको ये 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 सलाह है वो देने का प्रयास कर रहा हूँ कि आप यदि ऐसा प्लान कर रही हैं, ऐसा चाहती हैं, तो थोड़े से टाइम पीरियड को आगे धकेल दीजिए ताकि आपके लिए ज़्यादा बेटर जो टाइम हो और आप अच्छे ढंग से खुशीपूर्वक संतान को जन्म दे पाएँ। आइए अब बात करते हैं रोग की, शत्रु की, वाद विवाद की, क्लेश की, क्योंकि सिक्स हाउस का मतलब यही सब कुछ है। चाहे कर्ज की बात करें, रोग की बात करें, क्लेश की बात करें, वाद विवाद की बात करें, कोर्ट कचहरी की बात करें, इन सब चीज़ के लिए सिक्स हाउस जिम्मेदार है। सिक्स हाउस का मतलब ही कंपटीशन है। सिक्स हाउस का अर्थ ही यही है कि जो आपसे अपोजिट है उस चीज़ के लिए आपको जो वाद विवाद की स्थिति है वो इसीलिए आती है कि जो आपके जो भी विचार है उसके समकक्ष नहीं है, आपके विचारों को नहीं मानने वाले हैं, वही आपके विरोधी हो सकते हैं, वही आपके शत्रु हो सकते हैं। जो शरीर का साथ नहीं दे इसीलिए उनको शत्रु बोलते हैं। तो सिक्स्थ हाउस का अधिपति शनि है, शनि अपने से इलेवेंथ हाउस में है, वापस उसकी दृष्टि है, इसलिए मैं ये बोल सकता हूँ कि ऐसा सब कुछ अर्थात रोग वाली स्थिति, कर्ज वाली स्थिति आपके साथ में नहीं होने वाली है। इस ओर से आप निश्चिंत हो सकते हैं। लेकिन 24 सितंबर 2019 तक मंगल की सीधी दृष्टि आपकी राशि कुंडली में सिक्स्थ हाउस पर है। तो मंगल क्या कर सकता है? मंगल जलने का, कटने का, कोई घाव का, शस्त्रघात का कारण बनता है, इसलिए उस ओर से आपने सावधान रहना है। कोई एक्सीडेंट, चोट, दुर्घटना से प्रॉब्लम हो सकती है। ऐसी स्थिति में आपको कोई उनको प्लास्टर बंधवाना या स्टिच लगवाने का, जिसको ब्लड लॉस बोलते हैं, मंगल का अर्थ ब्लड से है। जब भी मंगल कोई उनको चोट देगा, दुर्घटना देगा, ब्लड लॉस का कारण जरूर बनेगा। यहाँ पे शत्रुओं की यदि बात की जाए तो सिक्स्थ हाउस का स्वामी खुद शनि है और शनि अपने खुद के घर को देख रहा है, तीसरी दृष्टि से देख रहा है, इसलिए शत्रुओं को पनपने का मौका नहीं देगा। हो सकता है आपको ननियाल से फायदा मिल जाए, सपोर्ट मिल जाए, ऐसी स्थिति आ सकती है। और कोई कोर्ट कचहरी यदि चल रही है तो मैं आपको यही सलाह दूंगा कि उसको आगे बढ़ाना ही ठीक है। जहाँ तक वो, वो लंबा चल जाए, जहाँ तक वो आगे बढ़ जाए, जहाँ तक डेट मिल जाए, आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा, आपके लिए ज़्यादा सही होगा, आपके लिए ज़्यादा शुभ रहेगा।
अब अगला सेक्टर वो है दाम्पत्य सुख। सेवंथ हाउस का अधिपति बृहस्पति है और बृहस्पति की दृष्टि सेवंथ हाउस पर है। बृहस्पति की दृष्टि भाग्य भाव पर है, बृहस्पति की दृष्टि अपने उच्च भाव अर्थात गेन पर है। तो ऐसी स्थिति में बृहस्पति गृहस्थ सुख का कारक भी है, संतान का कारक भी है और साथ ही साथ मेंटल स्ट्रेंथ और फाइनेंस का कारक भी है। तो जो बिजनेस हाउसेज हैं या जो व्यापार कर रहे हैं, साझेदारी का व्यापार कर रहे हैं, उनके लिए तो स्थिति बहुत अच्छी है। यदि दाम्पत्य सुख की बात की जाए तब भी आपके जीवन साथी की कोई छोटी बड़ी इच्छा आप पूरी कर सकते हैं। ठीक, मान लीजिए उनको कोई ऑर्नामेंट्स लेना था, उनको कुछ न कुछ शॉपिंग करनी थी, वो उनकी हो सकती है। ठीक, यदि उनके घर में, उनके परिवार में, उनके पीयर में किसी की शादी है और उनको कुछ देना है, उनकी इच्छा है, वो इच्छा पूरी कर सकते हैं। तो ये जो माहौल है, ये जो एटमॉस्फेयर है, ये एटमॉस्फेयर अच्छा है, सौहार्दपूर्ण वातावरण, अर्थात ये बोल सकते हैं अच्छा एटमॉस्फेयर, गृहस्थ सुख का एटमॉस्फेयर, दाम्पत्य सुख का एटमॉस्फेयर, एक दूसरे को मनाने का एटमॉस्फेयर, यह सब कुछ इस सितंबर माह में आपको देखने को मिलेगा। तो ऐसी स्थिति में जब समय अच्छा है तो सुख में भी वृद्धि होगी, अर्थात जो दाम्पत्य सुख है उसमें वृद्धि होगी। जो आप चाहते हैं वैसा सुख, या ये बोल सकते हैं कि संतुष्टिपूर्ण रिलेशन बनेंगे, संतुष्टिपूर्ण समय आपका व्यतीत होगा। वरना ज़्यादातर लोग एक दूसरे से आर्ग्यूमेंट करते हुए, एक दूसरे से कमियां निकालते हुए समय व्यतीत कर, समय व्यतीत करते हैं। आपके साथ में कम से कम ऐसा नहीं होगा। सब कुछ खराब हो व्यक्ति का, लेकिन उसका जीवन साथी अच्छा हो तो सारे दिन मेहनत करके वापस घर पे इसीलिए आता है कि सुख की उसकी कमी पूरी हो जाए, उसको संबल मिल जाए, अटैचमेंट मिल जाए, उसको सहानुभूति मिल जाए, प्रेम मिल जाए। और सब ये प्रेम ही सबसे बड़ी पूंजी है जो आजकल कम होती जा रही है, व्यक्तियों में देखने को नहीं मिल रही है। सप्तम स्थान से प्रेम संबंध भी देखे जाते हैं, अर्थात जो रिलेशन में है उन लोगों को भी अपने पार्टनर को, होने वाले जीवन साथी को अपने घर परिवार से मिलाने का प्रयास करना चाहिए। हो सकता है आपको परमिशन मिल जाए, चाहे वो बड़े भाई से हो, चाहे वो माता पिता से हो परमिशन, या बड़ी भाभी से परमिशन हो, जो भी आपके घर के बड़े हैं जो ये परमिशन दे सकते हैं, जो इसके लिए रेस्पॉन्सिबल हैं आपके लिए, उन लोगों को मनाना इस समय आपके लिए सही हो सकता है। थोड़ा सा आप भी प्रैक्टिकल बन के अप्रोच करके सही जगह पे सही लोगों से मिलकर के अप्रोच करेंगे तो ज़रूर आपका समय भी अच्छा है और आपका वह काम हो सकता है। आपका जो रिलेशन है वो परमानेंट होने की ओर आगे बढ़ सकता है। समय आपका अच्छा है, यह बात मैं आपको बता चुका हूँ। अब बात करते हैं कैरियर की। कैरियर का अर्थ यहाँ पर कैरियर का स्वामी बुध है और लग्न का स्वामी अर्थात राशि का स्वामी। मैं जो प्रोग्राम कर रहा हूँ वो राशि पर आधारित है। लग्न का अर्थ यहाँ पर राशि से संबंधित है।
तो यहाँ पर लग्न का अधिपति और साथ ही साथ टेंथ हाउस का अधिपति बुध है, जो कि टेंथ सितंबर को उच्च राशि का होने जा रहा है। तो आपको अपने कार्य व्यवसाय में इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी, आपकी योजनाएं बड़ी हो जाएंगी, आपकी सोच बड़ी हो जाएगी और साथ ही साथ जो आप अप्रोच कर रहे हैं, जो आप काम कर रहे हैं, उसमें एक प्रकार से निखार आ जाएगा। आप काबिलियत अपनी दिखाएंगे, जो आपके अंदर हुनर है वो दिखाई देने लगेगा। आपकी पोटेंशियल और ज़्यादा बढ़ करके और निखर करके सामने आएगी लोगों के सामने। और हो सकता है आप कोई न कोई अपने बिजनेस हाउसेज के बीच में कोई यूनियन के लिए प्रेसिडेंट हो जाएं या कोई न कोई कमेटी के आप अध्यक्ष बन सकते हैं। ये टाइम पीरियड ऐसा ही है। आइए अब बात करते हैं नौकरी पेशा लोगों की। जो इस समय स्थिति है उस स्थिति में मैं आपको ये बोलना चाहता हूँ कि जो भी आपके ऑफिसर्स हैं, जो भी आपके साथ में काम करने वाले लोग हैं, वो भी आपको सपोर्ट करेंगे और आपकी बुद्धि का लोहा मानेंगे, आपका यश का गुणगान करेंगे, आपके पीछे पीछे चलने का प्रयास करेंगे। कई बार ऐसा होता है कि एक सामान्य से कर्मचारी में इतनी बुद्धि होती है, इतना वो अच्छा आइडिया देता है कि वो लोगों की नज़रों में चढ़ जाता है। यही स्थिति आपकी होने वाली है, क्योंकि आपके पास में एक फर्टाइल दिमाग है, बहुत समझबूझ भरा दिमाग है, जो कि शायद आपको ही मालूम नहीं है कि आप कितने काबिल हैं, कितने हुनरमंद हैं। तो ये समय अपना हुनर दिखाने का है। आप प्रयास कीजिए कि आप लोगों से बातचीत ज़्यादा करें, अपने विचार ज़्यादा व्यक्त करें। तो ऐसी स्थिति में ये समय आपको एक नेक्स्ट सीढ़ी पर, एक नेक्स्ट स्टेप पर ले जा सकता है और आने वाला समय आपके लिए और ज़्यादा बेटर है, क्योंकि सिचुएशन जो ही बृहस्पति बदलेगा, वो बृहस्पति के बदलने से बृहस्पति की सीधी दृष्टि आपकी कुंडली में टेंथ हाउस पर पड़ेगी और वही बृहस्पति की दृष्टि ट्वेल्थ हाउस पर भी चली जाएगी। उस सिचुएशन में आप और ज़्यादा अप्रिशिएट, और ज़्यादा गुणवान, और ज़्यादा हुनरमंद और ज़्यादा काबिल बन जाएंगे। और यदि आप एफर्ट करना चाहते हैं दूसरी जॉब की ओर, तो ये समय आपके लिए बेटर है। आइए अब बात करते हैं यात्राओं की, ट्रैवलिंग की। तो जो समय चल रहा है, सूर्य की और मंगल की जो स्थिति है ट्वेल्थ हाउस में, उसमें मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि यदि यात्राएं बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं हो तो उन यात्राओं को टाल देना चाहिए और या फिर उन यात्राओं को इस सितंबर के अंत में ले जाना चाहिए, क्योंकि शुक्र ट्वेल्थ हाउस में वो एक्सपेंसेस तो करा देगा, लेकिन वो वो नाइन सितंबर को बदल जाएगा। लेकिन मंगल सबसे बाद में बदलेगा सिंह राशि से ट्वेंटी फोर्थ सितंबर को, इसलिए मंगल राशि से ट्वेल्थ हाउस में है, वो आपको मेंटली टॉर्चर कर सकता है, वो आपको दुखी कर सकता है, परेशान कर सकता है, क्योंकि मंगल एट्थ हाउस का लॉर्ड भी है। एट्थ हाउस का मतलब अकस्मात होने वाली दुर्घटनाएं, जो घटनाएं अचानक से होती है उनको घटनाओं को घटाने का काम आपकी राशि के लिए मंगल करता है, क्योंकि मंगल दो मारक स्थान का स्वामी है, एट्थ और थर्ड। आठवें से आठवां अगर देखा जाए तो थर्ड हाउस आएगा, तो प्रबल मारक स्थिति मंगल की हो जाती है। तो मंगल जब तक ट्वेल्थ हाउस में है, जब तक जरा सावधान रहना है, चाहे आप ट्रैवलिंग करें, चाहे कोई भी ऐसी बिजनेस की यात्राएं करें या कोई डील करें, एग्रीमेंट करें, थोड़ा सा बहुत ज़्यादा केयरफुल होकर के, सावधान होकर के और बहुत ज़्यादा लीगल होकर के ही आपने कार्य करना है, अपना ध्यान रखना है।
यात्राओं के लिए यदि बहुत ज़्यादा जरूरी हो तो फिर मंगल का उपाय करते हुए यात्राएं करें। मंगल का उपाय क्या हो सकता है? बजरंग बाण का पाठ और या फिर हर मंगलवार को हनुमान मंदिर में सिंदूर का चोला चढ़ाना और या फिर मंगल का मंत्र ओम क्राम क्रीम क्रोम स भौमाय नमः, इस मंत्र का जाप करते रहिए। ठीक है, यदि आपकी आस्था है हनुमान जी में, यदि आपकी आस्था है भैरव में, तो उनको याद करते हुए यात्रा का आरंभ करें तो आपकी समस्याओं में राहत मिल जाएगी या समस्याएं बहुत ज़्यादा मिनिमम लेवल पे आ जाएगी। आइए अब बात करते हैं उपायों की। तो राशि का अधिपति बुध है और बुध इस सितंबर में 10 सितंबर को उच्च राशि के होने जा रहे हैं और सितंबर माह में ही गणेश चतुर्थी है, तो क्यों नहीं इस माह को बहुत अच्छे ढंग से गणेश जी की पूजा पाठ में व्यतीत किया जाए। और यों आपके राशि के अधिपति भी हैं, आपके जीवन के स्वामी हैं बुध, तो ऐसी स्थिति में आपने अष्टविनायक की पूजा उपासना करना सर्वश्रेष्ठ है। अष्टविनायक कवच धारण करें, वो आपके लिए बहुत अच्छा है। और दैनिक नियम में रोजाना गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ करें, अतः गणपति की प्रतिमा लें, उस पर गन्ने के रस से या गुड़ के पानी से अभिषेक करते हुए गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ करें या सुने। आसपास कोई सीडी है या कोई पेन ड्राइव से चलने वाला साधन है, ब्लूटूथ से चलने वाला साधन है, वो एम्पलीफायर या कोई म्यूजिक सिस्टम वो लगा दीजिए और साथ साथ में आप भी बोलते रहिए, उच्चारण करना सीख भी जाएंगे और इससे माहौल भी अच्छा हो जाएगा और आपका अभिषेक हो जाएगा। और जो उपाय कर सकते हैं वो उपाय कर सकते हैं आप अपने घरेलू परिस्थितियों के लिए, वो उपाय करेंगे बृहस्पति के उपाय, अर्थात ओम नमो भगवते वासुदेवाय, उसका जाप कर सकते हैं। बृहस्पति से रिलेटेड हर बृहस्पतिवार को पीली वस्तुओं का दान कर सकते हैं। ठीक, बृहस्पति के लिए अर्थात आप बृहस्पति चालीसा का पाठ कर सकते हैं, ये भी आपके लिए अच्छा। बृहस्पति चालीसा का अर्थ यहाँ पे विष्णु चालीसा से भी है। अगर अगर ग्रहों की कोई चालीसा मिल जाती है तो उसका पाठ करें। हर बुधवार को यदि हो सके तो बुधवार का व्रत करें। हर बुधवार को हरे फलों का दान करें या हरी वस्तुओं का दान करें। हर बुधवार को यदि कॉमन जेंडर या यूनक मिल जाए तो उसको जो भी उचित दान दक्षिणा है, जो भी उपहार दे सकते हैं, वो उपहार दे करके उसको प्रसन्न करें। यह उपाय आपको राहत देंगे। इसके अलावा भी बहुत से और उपाय हो सकते हैं जो आपकी जन्म कुंडली देख करके, ग्रहों की स्थिति देख करके, दशाफल देख करके निर्णय किया जा सकता है। और इसके लिए आपको अपनी कुंडली, अपना जन्म जन्म समय, जन्म दिनांक, जन्म स्थान, यह सब मुझ तक पहुंचाना पड़ेगा। और यदि समय निकाल करके मिल सकें तो आप और हम बैठ करके आपके जीवन पर, आपकी समस्याओं पर विश्लेषण करें, चर्चा करें, डिस्कस करें और फिर कोई उपाय निकालें जो कि सिर्फ आपके लिए और सिर्फ आपके लिए ही हो, ताकि उसको उसका आपको उसका प्रतिफल पूरा मिले, उसको राहत आपको पूरी मिले। इसीलिए आपको और मेरे मिलना जरूरी है। आप अपने शयन कक्ष में अर्थात अपने बेड के पास में अपनी राशि का पिरामिड रख सकते हैं। अपने ग्रह का बुध यंत्र का आप चाहें तो लॉकेट बना करके साथ में पन्ना जड़वा करके पहन सकते हैं। और बुध का मंत्र ओम ब्राम ब्रीम ब्रोम सब बुधाय नमः, उस मंत्र का अधिक से अधिक जाप करके भी राहत प्राप्त कर सकते हैं।
यह राशिफल आपको कैसा लगा? आप किस विषय पर और एपिसोड चाहते हैं या आप इस कार्यक्रम में क्या सुझाव चाहते हैं, निसंकोच आप हमें बता सकते हैं। हमारी आलोचना करना चाहते हैं, आपका स्वागत है। हम कुछ भी बुरा नहीं मानेंगे। हो सकता है आपकी आलोचनाएं सुन करके या पढ़ करके हम इस प्रोग्राम को और ज़्यादा सुधार दें और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट कर दें। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, अपना, अपने बच्चों का और परिवार के बुजुर्गों का ख्याल रखिए और अपने आसपास हरियाली रखिए, अपने आसपास पेड़ पौधे लगाइए ताकि आने वाले समय में हमको ऑक्सीजन की कमी न महसूस हो जाए, अर्थात ऑक्सीजन हमारे पास में रहे और आने वाली पीढ़ियों के लिए भी ऑक्सीजन बची रहे। नमस्कार।